Hello friends, कैसे हैं आप लोग? दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे August 2015 में पबलिश हुई बुक Everyone Has A Story के बारे में जिसकी ओतर है सभी शर्मा दोस्तो ये एक inspirational romance novel है जिसकी कहानी बहुत ही interesting है जो की चार लोगों की life पर बिज़्ट है इस कहानी में चार main characters होते हैं जिनकी अपनी अपनी एक कहानी होती है जो की एक दूसरे से बिलकुल अलग होती है इस कहानी की first character होती है Meera जो की एक unexperienced writer होती है और उसे एक ऐसी story की तलास होती है जो करोणों लोगों के दिलों को चुजाए लेकिन उसे कोई भी idea नहीं होता कि ऐसी story कैसे और कहां से डून दी जाए कहानी का second character होता है विवान जो की एक bank में assistant branch manager होता है विवान का एक secret desire होता है कि ये जिन्दीजी में एक बार world travel करना चाहता है और पूरी दुनिया को अपने नजरिये से देखना चाहता है कहानी का third character होता है एक coffee shop का manager कबीर जो की मीरा का दोस्त होता है और उसे story लिखने के लिए हमेशा encourage करता रहता है कबीर का भी एक desire होता है कि वो अपने दम पर जिन्दीजी में कुछ बड़ा करना चाहता है कहानी की fourth और last character होती है निशा कबीर के cafe की एक regular customer जिसके भी कुछ अपने secrets होते है कबीर को निशा का उसके cafe में आना बहुत पसंद होता है और उसकी ये पसंद एक दिन प्यार में बदल जाती है इस थरह इन सभी की अपनी अपनी एक कहानी होती है Everyone has their own story लेकिन क्या होता है जब ये चारो कहानियां आपस में मिलती है क्या ये सभी अपने अपने desires अशीव कर पाते हैं प्यार और दोस्ती की ये कहानिया क्या रंग लाती है ये जानने के लिए दोस्तों आपको इस बुक की पूरी कहानी पढ़नी होगी मैं इसका spoiler देकर आपका interest कम नहीं करना चाता दोस्तों ये कहानी चार अलगलग कहानियों की एक unforgettable कहानी है जो की love, friendship और desires पर बेज़्ट है अगर आप इस बुक के बारे में कोई और detail चाते हैं या इस बुक को purchase करना चाते हैं तो नीचे description में दिये link पर click कीजिए दोस्तों ऐसी ही और interesting books के बारे में जानने के लिए वीडियो लाइक कीजिए और हमारा channel A to B subscribe कीजिए तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में एक और interesting book की interesting कहानी के साथ सब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day